Hello my dear nursingstudent, आप सभी का Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा important topic रहेगा health administration यानी कि स्वास्थ्य प्रशासन। इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय यानी कि ministry of health and family welfare के बारे में। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ही समझने को मिलेगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को एक बार एनालाइज जरूर करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपके लिए हेल्पफुल होते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे nursing से रिलेटेड वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। यदि आप इस वीडियो का pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि health administration क्या होता है, ठीक है, क्या इसकी डेफिनेशन होती है। तो health administration is a branch of public administration that deals with the promotion of health, medical care and the delivery of health services. ठीक है, स्वास्थ्य प्रशासन सार्वजनिक प्रशासन की एक शाखा होती है जो स्वास्थ्य, चिकित्सा देखभाल और स्वास्थ्य सेवाओं के वितरण को बढ़ावा देने से संबंधित है। ये कौन? हमारी health administration. ठीक है, तो हम इसमें देखेंगे क्या, कैसे हम जो है चिकित्सा देखभाल कर सकते हैं, कैसे स्वास्थ्य सेवाएं हम, आ, लोगों को पहुंचा सकते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम जो है health administration के अंतर्गत देखते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा health administration is also known as a healthcare administration, healthcare management और हॉस्पिटल मैनेजमेंट। ठीक है, important पॉइंट है, याद रखिएगा। Health administration को हम healthcare administration भी कहते हैं, healthcare management भी कहते हैं और हॉस्पिटल मैनेजमेंट भी कहते हैं। ठीक है, तो तीनों में से कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपको क्वेश्चन पेपर में नहीं छोड़ना है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है हमारा India is divided into 28 states and 8 union territories. ठीक है, यानी कि भारत की अगर हम बात करते हैं तो कुल हमारे भारत देश में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा इन इंडिया, अगर हम भारत में बात करते हैं तो health administration को हमने 3 लेवल पे बांटा है। सॉरी, यहाँ 4 लेवल लिखा हुआ है, कितने में? 3 लेवल पर। तो वो 3 लेवल कौन कौन से हैं? पहला हमारा है सेंट्रल लेवल, इसी को हम नेशनल लेवल या यूनियन लेवल के नाम से भी जानते हैं, राइट। अगला है हमारा स्टेट लेवल और तीसरा है हमारा डिस्ट्रिक्ट लेवल, यानी कि केंद्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और जिला स्तर पर। तो आज हम बात करेंगे health administration at central level. ठीक है, the health system at the national level consist of, यदि हम बात करते हैं नेशनल लेवल पर तो health administration को हमने यहाँ पे 3 कैटेगरी में डिवाइड किया। ठीक, तो सबसे पहला हमारा क्या है, the union ministry of health and family welfare, यानी कि केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। अगला क्या हमारा the directorate general of health services, जिसको शॉर्ट में हम लोग डी जी एच एस कहते हैं, ठीक है, यानी कि स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय। और तीसरा हमारा रहेगा the central council of health and family welfare, यानी कि केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण परिषद। तो आज हम इस वीडियो में the union ministry of health and family welfare के बारे में कंप्लीटली डिस्कशन करेंगे, right. Union ministry of health and family welfare organisation के अंतर्गत सबसे फर्स्ट हमारा पॉइंट है the union ministry of health and family welfare is headed by a cabinet minister, a minister of state and deputy health minister. ठीक है, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का नेतृत्व एक कैबिनेट मंत्री, एक राज्य मंत्री और एक उप स्वास्थ्य राज्य मंत्री करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट हमारा the union ministry has three departments. ठीक है, केंद्रीय मंत्रालय की अगर हम बात करते हैं तो इसके पास तीन डिपार्टमेंट होते हैं। कौन-कौन से? सबसे पहला हमारे डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ है, यानी कि स्वास्थ्य विभाग। अगला है हमारा डिपार्टमेंट्स ऑफ फैमिली वेलफेयर, यानी कि परिवार कल्याण विभाग। और तीसरा जो हमारे पास है departments of Indian system of medicine and homeopathy, जिसको शॉर्ट में हम लोग I S M and H कह देते हैं। ठीक है, यानी कि भारतीय चिकित्सा पद्धति और होम्योपैथिक विभाग। तो ये तीन डिपार्टमेंट जो है हमारे केंद्रीय मंत्रालय के पास होते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य विभाग के बारे में। It is headed by a secretary to the government of India as its executive head, assisted by joint secretaries, deputy secretaries and a large administrative staff. ठीक है, इसका कार्यकारी प्रमुख भारत सरकार का एक सचिव होता है। ठीक है, यानी कि इसका हेड कौन होगा? एक सचिव होगा। ठीक है, जिसकी सहायता के लिए संयुक्त सचिव होगा, एक उप सचिव और एक बड़ा प्रशासनिक स्टाफ होगा। ठीक है, चलिए अब हम बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ के कौन-कौन से फंक्शंस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा है the functions of the union health minister are set out in the seventh schedule of article 246 of the constitution of India. ठीक, देखिए क्या यहाँ पे कहना चाहता है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय कि जो भी कार्य होते हैं वो भारत के अनुच्छेद 246 की सातवीं अनुसूची, ठीक है, ये संविधान में आर्टिकल्स होते हैं, ठीक है, तो उस आर्टिकल के 246 की सातवीं अनुसूची के तहत जो हमारा यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि संघ सूची और समवर्ती सूची होती है उसके अंतर्गत ये कार्य निर्धारित किए गए हैं। ठीक है, चलिए तो एक एक करके हम देखेंगे कि यूनियन लिस्ट यानी कि संघ सूची में कौन-कौन से कार्य होते हैं और कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची में कौन-कौन से कार्य हैं, राइट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूनियन लिस्ट यानी कि संघ सूची में। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है international health relations and administration of port quarantine. ठीक है, all the major ports in the country and international airports are directly controlled by the Directorate General of Health Services, emphasis on the international health relation. ठीक है, देश के सभी प्रमुख बंदरगाह, ठीक है, जहां पानी के जहाज रुकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो होते हैं, ठीक है, उनको कौन कंट्रोल करेगा? हमारा महानिदेशालय, ठीक है, स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय उसको सीधा कंट्रोल करेगा। और क्या है, अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संबंधों पर जोर देना, यानी कि जो भी हमारे अलग-अलग कंट्रीज़ हैं, ठीक है, या कोई फॉरेन कंट्रीज़ है, उनके साथ में एक अच्छा रिलेशनशिप कायम रखना है। किसके मामले में? हेल्थ के मामले में, ठीक है। जब भी कोई भी ज़रूरत पड़ जाए तो हम उनसे हेल्प ले सकें और अपनी हेल्प उनको दे सकें। जैसे कि अभी आपने कोरोना के टाइम में देखा था, काफ़ी जो देश हैं उन्होंने अपनी वैक्सीन बनाई, ठीक है, उन वैक्सीन को जो है दूसरे देशों में दिया, ठीक। तो इस प्रकार जो हमें अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य संबंधों पर भी काफ़ी जोर देना है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है administration of central institutes such as the All India Institute of Hygiene and Public Health Kolkata, National Institute for the Control of Communicable Disease Delhi, ठीक है। यानी कि जितने भी हमारे देश में जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट हैं उनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाए, ठीक है। कुछ यहाँ पे इंस्टीट्यूट के नाम दिए गए हैं, जैसे All India Institute of Hygiene and Public Health, ये कहाँ पड़ता है? कोलकाता में पड़ता है, ठीक है। दूसरा क्या हमारा National Institute for the Control of Communicable Disease, ये कहाँ पड़ेगा आपका? दिल्ली पड़ेगा, ठीक है। तो इनका रख रखाव कैसे, इनका मैनेजमेंट करना है, ठीक है, तो ये हमारा यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आएगा, राइट। चलिए अगला हमारा है promotion of research through research centre and other bodies, ठीक है। अनुसंधान केंद्रों और अन्य निकायों के माध्यम से अनुसंधान को बढ़ावा देना, ठीक है, research को बढ़ावा देना यहाँ पे होगा। अगला हमारा पॉइंट है regulation and development of medical, pharmaceutical, dental and nursing professions, ठीक है। चिकित्सा, फार्मास्यूटिकल, दंत चिकित्सा और nursing व्यवसायों का नियमन और विकास करना है यहाँ पर, ठीक। Establishment and maintenance of drug standards, औषधि मानकों की स्थापना एवं रखरखाव, ठीक है। यहाँ पे देखिए ड्रग स्टैंडर्ड्स से मतलब क्या है, यहाँ पे कोई भी दवा हम कैसे बनाते हैं, कैसे उसका लाइसेंस लेते हैं, कैसे उसको रजिस्टर करते हैं, कौन-कौन से उसमें केमिकल्स जो है शामिल होते हैं, कैसे जो है इसका बेनिफिट होगा, क्या-क्या उनके हार्मफुल इफेक्ट होगा, ठीक है, यानी कि क्या-क्या उसका साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो ये जितने भी जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको हमें मेंटेनेंस रखना है, उनको स्थापित करना है। चलिए अगला हमारा पॉइंट है census and collection and publication of other statistical data, जनगणना और अन्य सांख्यिकी डेटा। देखिए यहाँ पे अन्य सांख्यिकी डेटा से मतलब क्या है, जैसे आपका डेथ रेट हो गया, मॉर्टेलिटी रेट हो गया, है ना, तो ये सारे जितने भी हैं तो ये क्या होता है हमारा वाइटल स्टैटिकल डाटा कहलाते हैं, ठीक है। तो इन सभी को कलेक्शन करना और उनको प्रकाशित करना, ठीक है, ये भी एक हमारे यूनियन लिस्ट के अंतर्गत एक प्रमुख कार्य होता है। अगला क्या हमारा इमिग्रेशन एंड एमिग्रेशन, ठीक है। देखो दोनों में अंतर होता है, आप्रवासन और उत्प्रवासन उसको हिंदी में कहते हैं। इमिग्रेशन क्या होता है, इमिग्रेशन याद रखिएगा जब बाहर कंट्री के लोग अपने इंडिया में अगर आ जाएं तो उस कंडीशन को हम इमिग्रेशन कहते हैं। और एमिग्रेशन क्या होता है, ई, ई का मतलब क्या होता है, एक्सिट, यानी कि बाहर जाना, यानी कि अपने देश के जब लोग बाहर के कंट्री में जाना पसंद करें, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, इमिग्रेशन कहेंगे, राइट। चलिए अगला हमारा पॉइंट है regulation of labour in the working of mines and oil fields, ठीक है, यानी कोई भी ऐसे लेबर, कोई भी ऐसे श्रम, श्रमिक जो माइंस, खदानों और ऑयल फील्ड्स में काम करते हैं, ठीक है, उनकी देखरेख करना है। अगला हमारा पॉइंट क्या है, coordination with states and with other ministries of promotion of health, ठीक है, स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए हमें राज्यों और अन्य मंत्रालयों के साथ भी यहाँ पे समन्वय स्थापित करना है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे कॉन्करेंट लिस्ट, यानी कि समवर्ती सूची में कौन-कौन से कार्य हैं, ठीक है। The functions listed under the concurrent list are the responsibility of both union and state government. देखिए याद रखिएगा, समवर्ती सूची के अंतर्गत जो भी कार्य होते हैं, ठीक है, वो कार्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन करेगा, कौन, आ, उसको देखेगा। याद रखिएगा यहाँ केंद्र और राज्य सरकार दोनों ही जो है, आ, समवर्ती सूची के अंतर्गत जो भी कार्य होते हैं उनको देखता है। कौन-कौन देखता है, यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स, राइट। चलिए तो देखते हैं कौन-कौन से इसमें कार्य हैं। तो सबसे पहले हमारा है प्रिवेंशन ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज, यानी कि संचारी रोगों की रोकथाम करना। नेक्स्ट है हमारा prevention of adulteration of food stuff, यानी कि खाद्य पदार्थों में मिलावट को रोकना, उसकी रोकथाम करना, ठीक है। अगला है हमारा control of drugs and poisons, औषधीय एवं विषों पर नियंत्रण, ठीक है। अगला है हमारा वाइटल स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं, ठीक है, इसको हिंदी में हम लोग जैव संबंधी आंकड़े कहते हैं। जैसे आपका डेथ रेट हो गया, मॉर्टेलिटी रेट हो गया, चाइल्ड बर्थ हो गया, चाइल्ड डेथ हो गया, ठीक है, ये सारे जितने भी जो स्टैटिक्स हैं वो हमारे वाइटल स्टैटिस्टिक कहलाते हैं, राइट। अगला हमारा लेबर वेलफेयर यानी कि श्रम कल्याण, ठीक है। नेक्स्ट हमारा population control and family planning, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन को भी ये देखता है। चलिए अगला है हमारा डिपार्टमेंट ऑफ फैमिली वेलफेयर, ठीक है, यानी कि परिवार कल्याण विभाग, ठीक है। It was created in 1966 with the ministry of health and family welfare. इसे जो है उन्नीस सौ छियासठ में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत बनाया गया था, ठीक है। इसके हेड कौन होते हैं, सेक्रेटरी होते हैं, जिसको हम हिंदी में सचिव कहते हैं। मेंबर्स कौन कौन से आपको देखने को मिल जाएंगे, मिल जाएंगे जो कि सेक्रेटरी की मदद करेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको एडिशनल सेक्रेटरी, ठीक है, अतिरिक्त सचिव, कमिश्नर और एक जो है ज्वाइंट सेक्रेटरी होगा इसमें, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं फंक्शंस की, क्या क्या इनके परिवार कल्याण विभाग के कार्य होंगे। तो सबसे पहला हमारा है to organise family welfare programme through family welfare centre, ठीक है, परिवार कल्याण केंद्रों के माध्यम से परिवार कल्याण कार्यक्रम आयोजित करना, ठीक है। जो भी हमारे फैमिली वेलफेयर, आ, प्रोग्राम्स होंगे तो ये किसके तत्वाधान में स्टार्ट होंगे, याद रखिएगा फैमिली वेलफेयर सेंटर्स के अंतर्गत होंगे, ठीक। अगला हमारा है to support all voluntary organisation interested in the programme, कार्यक्रम में रुचि रखने वाले सभी स्वैच्छिक संगठनों का समर्थन करना, ठीक है। यानी कि फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम के अंतर्गत जो भी इंटरेस्टेड है, कोई भी हमारे, अ, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन अगर वो इंटरेस्टेड रखते हैं तो उनका स्वागत है, ठीक है। अगला हमारा क्या है, maternal and child health services, यानी कि मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य सेवाओं को देखना है।
नेक्स्ट है हमारा to educate every individual that small family size is valuable. प्रत्येक व्यक्ति को शिक्षित करना है जिससे कि वो जान सके कि छोटा परिवार जो होता है खुशी का आधार होता है, ठीक है, यानी कि मूल्यवान होता है, राइट। चलिए अगला हमारा क्या है, रूरल हेल्थ सर्विसेज, ग्रामीण स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करना, ठीक। अगला क्या हमारा कॉन्ट्रासेप्टिव research सप्लाई, गर्भ निरोधक अनुसंधान एवं आपूर्ति। देखिए यहाँ पे गर्भ निरोधक अनु-, अनुसंधान से मतलब क्या है, जितने भी कॉन्ट्रासेप्टिव जो मेथड्स होते हैं, जो डिवाइस होते हैं, ठीक है, तो ये research के अंतर्गत ही बनते हैं, ठीक। और जो भी हम कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस बना रहे हैं उनकी हमें आपूर्ति भी करना है, ठीक है, कैसे हम उसकी आपूर्ति करेंगे। चलिए तीसरा हमारा डिपार्टमेंट होगा department of Indian system of medicine and homeopathic, यानी कि भारतीय चिकित्सा पद्धति और होम्योपैथिक विभाग। इसकी स्थापना कब हुई थी, याद रखिएगा मार्च उन्नीस सौ पचानवे, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, ठीक है। फंक्शंस क्या क्या थे इनके, कार्य क्या क्या थे, implementation of various scheme induced such as education, standardization of drugs, enhancement of availability of raw material, research and development, information and communication and involvement of ISM and homeopathic in national healthcare। ठीक, क्या कहना चाहता है, विभिन्न योजनाओं का कार्यान्वयन करना या क्रियान्वयन करना। जैसे क्या-क्या काम करता है, शिक्षा, दवाओं का मानकीकरण, कच्चे माल की उपलब्धता में वृद्धि करना, अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देना, सूचना और संचार को बढ़ावा देना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य देखभाल में आईएसएम और होम्योपैथिक की भागीदारी को बढ़ावा देना, ठीक है। ये सारे कार्य जो है किसके अंतर्गत होंगे, departments of Indian system of medical and homeopathic में, राइट। आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा comment करके जरूर बताएं। यदि वीडियो अच्छा लगा है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर किया करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care and bye bye. Thank you so much.